Hello friends, आज मैं आपको 2015 की Will You Be There? ये एक time travel love story explain करने वाला हूँ इस movie की storyline बताना ये एक spoiler हो सकता है तो इसलिए direct start करते है movie start होती है और हमारा main character Sue हमें दिखता है ये एक जंगलों में होता है यहाँ के जो सब अधिवासी लोग है इन्हे help करने के लिए वह वहाँ आया होता है ये एक doctor होता है इस जंगलों में storm आने वाला होता है तो ये और इसके कली आज helicopter से फिल से अपने city में जाने वाले होता है यहाँ पे एक बुड़ा आदमी होता है और इसके गोद में एक छोटी सी लटकी होती है ये लटकी बहुत ही छोटी सी है और इससे medical help की ज़रूरत है इसलिए बुड़ा आदमी इसे रुकने के लिए बोल रहा होता है सू helicopter में बैठता है पर फिर अपना mind change कर लेता है और इस छोटी सी लटकी को help करने के लिए वहाँ रुक जाता है ये जो छोटी लटकी होती है इसके lips abnormal होती है ये बुड़ा आदमी फिर कहता है कि ये लटकी मुझे जंगलों में मिली थी अगर मैं इसके care नहीं रखता तो ये मर जाती वो सू को thank you कह रहा होता है कि उसने इस लटकी की help की है ये old man सू को पोचता है कि क्या ऐसी कुछ चीज है जो तुम life में करना चाते हो सू कहता है कि मुझे किसी को देखना है इसके लिए मैं wait नहीं कर सकता ये old आदमी फिर उसे एक bottle देता है इस bottle में बहुत सारी गुलिया होती है इसके बाद next day में हमें young सू दिखाया गया है ये एक dolphin की शो में आयो होता है इस dolphins की जो instructor होती है ये इसकी girlfriend होती है इसका नाम Yona है ये शो देखते ही देखते सो जाता है जब ये शो खतम हो जाता है तो Yona इस पर चीड़ी होई होती है क्योंकि ये सो गया था ये इससे sorry कहता है पर ये दोनों train में ज़रा दूर ही बेटते है जब ये पार्क में उतरते है तो एक दूसरे के पास हो आ जाते है सू का हाथ ज़रा hurt हो गया था तो इसे मलम पट्टी वो करती है ये कल ही हुआ था तो वो उसे कहती है कि तुम्हें ज़रा careful रहना चाहिए तुम सरजन होने वाले हो तुमारे हाथ बहुत ही important होते है सू कहता है कि कितनी time तक हम एक दूसरे से अलग थे ये एक ही minute के लिए अलग थे पर इनको ये बहुत ही ज़ाद अलगता है सू कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया ये केकर फिर एक दूसरे को ही हग करते है सू और योना ये अलग अलग cities में रहते है सू उसे मिलने के लिए आया था अब ये जाने वाला है जब योना उसे station पर छोड़ने के लिए आती है तो योना उसे कहती है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनना चाहती हो सू ज़रा अनकमफटेबल हो जाता है वो कहता है कि जब मैं बहुत जाओंगा तब मैं तुम्हें कॉल करूंगा योना हमने जॉब पर होती है चोटे बच्चों ने डॉलफिन्स के लिए एक गिफ छोड़ा होता है चोटे बच्चे कार्टून देखते हैं तो होने लगता है डॉक्स और डॉल्फिन यह न दोनो फ्रेंड से तो यहाँ छोटा सा एक डॉक वो छोड़ कर जाते है योना जब इस डॉक को देखते है तो इसे बहुत ही क्यूट लगता है नेकसिन में देखता है कि योंग सू स्टेशन पर उतर गया है और योना को कॉल कर रहा है उसके साइड में ही एक आदमी होता है और एक खासरा होता है यह जो है यह ओल्ड सू है यंग सू फिर इसके हेल्प करने के लिए जाता है उससे बुछता है क्या तुम ठीक हो जब ओल्ड सू यंग सू को देखता है तो अचमेज हो जाता है उसे बेले हो नहीं हो पाता कि यहसा कैसे हो सकता है Oldsoo उसका नाम पुछता है जब इनाम बता देता है तो Oldsoo कहता है कि मेरा भी यही नाम है यंगसू अब ज़रा अनकमफ़टेब हो जाता है Oldsoo को बहुत ही खासी आने लग जाती है यंगसू अपना रुमाल असे देता है Oldsoo वहाँ से भागते भागते चला जाता है और ट्वालेट में आ जाता है यह जो रुमाल था यह योना ने उसे दिया था यंगसू को यह रुमाल वापस चाहिए तो ट्वालेट तक जाता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं होता अब डायरेटली Oldsoo फ्लाइट में है यह हमें दिखता है यह टाइम ट्राइवल करकर उसके पास में चला गया था इसके एड़ से 30 एर्स पहले हो चला गया था यह समझ नहीं पाता कि यह हुआ क्या था नेकस दिन जब यह अपने हॉस्पिटल पहुँचता है पास जीने के लिए सिर्फ 6 मैने बागी है अब नेकस दिन में हमें Oldsoo टेहो के साथ बेटा हुआ है यह दिखता है यह बीच पर आया हुए होते है जो भी उसके साथ सब हुआ था यह उससे बताता है टेहो उसे कहता है कि तुम हैलोसिनेट कर रहे होंगे इसी किसी की भी गोली तुमें नहीं लेनी चाहिए यानि कि ओल्ड मैन ने इसी गोली दी थी यह लेकर यह 30 एयर्स बैक में चला गया था ओल्ड सू अंडर करता है कि अगर मैं फिर से वापस गया तो क्या मैं योना से फिर से मिल सकता हो टेहो उसे कहता है कि इसी कुछ भी बाते मत करो अगर तुम उसे फिर से मिले भी तो भी तुम्हें बहुत तकलिफ होगी अब नेक्सिन में हम 30 एर्स बैक आ जाते है और यहां सू और टेहो दीखते है यह दोनों आप यंग है टेहो को कहता है कि योना से मैं कल मिला था तो उसे मुझसे बेबी चाहिए यह बहुत ही स्टेस में होता है टेहो उसे कहता है कि तुम्हारा रिलेशन्शिप बहुत ही अच्छी है साथ साल गुजर चुके है अब राइट समय कि तुम शादी कर लो और तुम फिर बच्चे के गरा कर सकते हो सू उसे खेता है कि मैंने बहुत पहले डिसाइड गया था कि मैं बच्चे नहीं होने दूँगा यह फिर आगे चलने लग जाते है और यह कल उसके साथ जुभा था और यह क्यों ओल्ड सू से मिला था यह सब उसे बदाता है तो यह उसे कहता है कि तुमारा कोई ओल्ड पेशन होगा जादा कुछ वरी मत करो अब हम फिर से ओल्ड सू दिखाया गया है यह घर आता है वो इसके बेटी का इसे कॉल आता है इसकी बेटी इसे कॉल पर खेती है कि अच्छे से खाना अगरा खाओ ओल्ड सू जो होता है वो अपना खायाल ने रखता कुछ भी खाना खाता है अनली लाइफस्टाइल जीता है ओल्ड सू को फोर्मर किसी आदमी की आवाज आती है तो उसके लिए जारा कंसंट होता है इसकी बेटी कहती है या अगर तुम ऐसे करोगी तुम्हें फोन रख दूंगी फिर ये दोनों बाते करने लग जाते है ये फोन जब चल रहा होता है तो वे ओल्ड सू को और भी खासी आने लग जाती है ये फिर फोन रख देता है अपनी डॉक्टर को कुछ भी उसे बताना नहीं होता रात में फिर से उस ओल्ड मैन ने उसे जो गोलिया दी थी ये वो देखता है ये अपने आप से कहता है कि वो इसे फिर मरने वाला हूँ इससे कुछ जादा फरक नहीं पड़ेगा इससे जाना होता है सिर्फ पाच मिलिट के लिए आती है शु बिलिव नहीं कर पाता कि इससे सिर्फ ये पपी देने के लिए वो आई थी जाते जाते होना कहकर जाती है एनिमल्स और चोटे बाच्चे ये बहुत जादा सेम होते है तुम अगर इसका खयाल रख सकते हो तुम हमारे वेपी का भी खयाल रखोगे इसका तुम अच्छे से खयाल रखना ये यंग्सू फिर इस पपी को घर पर लेकर आता है इसे पोटेटो नाम देता है ओल्सू गोली लेकर फिर से ओल्टाइम पेरेट में आ जाता है यंग्सू जब इससे देखता है तो अटाय जाता है ओल्सू सब चीजों को टच करता है उसका जो सब पुराना घर था ये वो फैस से देख रहा होता है यंग्सू से कहता है कि अभी कि अभी तुम यहाँ से निकल जाओ फिर ओल्ड्सू से बताता है कि मैं और तुम सेमी हो मैं तीस साल बात कहूँ यंग्सू इस वर बिलिव नहीं करता उसे अपना ID कार्ट पुछता है यह ID कार्ट जब यंग्सू देखता है तब इस पर date 2008 की होती है यह उसे कहता है कि मेरे साथ मजाक मत करो यहाँ से तुम निकल जाओ यह जब यह बोलता है तब यंग्सू का पपी ओल्ड्सू को दिखता है यह उसे पोटाटो बुलाता है यह उसे बुछता है कि तुम्हें इसका नाम कैसे पता ओल्ड्सू केता है कि अभी के अभी तुम यहाँ से निकल जाओ वरना पुलिस को मैं कॉल करूँगा ओल्ड्सू केता है पुलिस को यानि कि टेहो को कॉल करोगे यह उसे कहता है की जो भी तुम मुझे बात करे हो यह मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा वोल्सू उसे कहता है कि हमारा एक सिक्रेट है जिसे हमने किसी को भी नहीं बताया है वो फिर उसके सर पर जो निशान है वो दिखाता है वो कहता है कि फादर हमें मारते थे फादर के मार से हमें ये चोट लग गई थी हमने इसे हमेशा से छुपाया है क्योंकि अगर मदर को पता चलता तो उसे बहुत ही बुरा लगता मदर को हम एक तरह से प्रोटेक्ट करें है यह समझ कर हमने स्काप छुपा दिया था यंग्सू चीर्ज आता है और पूछता है तो इम उससे क्या चाहिए ओल्षू कहता है कि मुझे सिर्फ उससे دیکھना है योना को नाम वा लेता है तबही इससे खासी आने लग जाती है ओल्षू आ से भाग जाता है और फिर से प्रेजेंट में अपने बात्रूमें आ जाता है यंग्सू भीर भागता है और भागते भागते अपने फ्रेंड टेहो के पास आचाता है उसे जो सब हुआ है यह उससे कहता है कहता है कि योना के बारे में भी इसी पता है योना डेंचर में हो सकती है टेहो अपने गर्फरेंड के साथ होता है पर इसके साथ इसे पुली स्टेशन में आना पड़ता है पुलिस स्टेशन में आने के बाद एक लाइटर वो टेहो को देता है यह जो लाइटर है वो अल्ट सू छोड़ कर गया था यह उसे कहता है कि इसके फिंगर प्रिंट से तुम मैच करा इसके कन्फर्म करना होता है कि यह दोना सेम ही है टेहो कहता है कि जैसे मूवीज में दिखाते है इतना इजी नहीं होता फिर वो उसका अच्छा फ्रेंड है इसके लिए उसे हेल्प करने वाला होता है और सो जब रात में घर पहुचता है तो वो फिगर आउट करता है कितने समय तक वो उस पास्ट में रह सकता है वो 20 मिनिट्स तक वाहर रह सकता है उसे अब पता चल जाता है इसके पास जो गुलिया होती है यह भी कम ही होती है यानि कि 10 बार ही यह पास में जा सकता है और सो वंडर करता है कि गुलिया किस तरह की है वो लैब में इसका थोटा सा सैंपल भेजता है पर यह और गनी कि होती है इसमें कुछ भी मेडिसीन या हलोसिनेट वो कर रहा है इसा कुछ भी नहीं है यंग सू फिर योना को कॉल करता है उसे सावदान रहने के लिए कहता है जो फिंगर्प्रिंट से रिजल्ट है वो वापस आ चुके है टेव से कहता है कि इस बस सिब तुमारे ही फिंगर्प्रिंट से किसे और के नहीं है अब यह कंफंग हो जाता है यह ओल्ड सू वह साच्वाच में आया था यंग सू फिर से औल्ड सू से मिलना चाता है उसी मिल सखे, इसका कोई भी वे उसे मालूम नहीं है तो अपने आम पर वो एक टाटू बनवाता है इसमें फिर से वह अपस आ जाो, यह लिखा हो आता है ओल्ड सू जब अपने आफिस में आता है तब उसे वो गोलिया मिलने पाती वो कच्रे में चली गई है ऐसा उसे लगता है कच्रे के गाड़ी के पास वो भागता है सब कच्रा वो निकालता है फिर भी उसे कही भी नहीं मिलती जब फेस अपने ओफेस में आता है तो वो जरा नीचे ही गिर गई होती है यह फिर जेन की सास लेता है और काउच पर बेटता है अपने हाथ पर उसका आटेंशन जाता है इसमें जो यंग सुने टाटू बनवाया था इस पर आ चुका है आज ओल्ड सु के बेटी उससे मिलने के लिए आयी होई होती है इसे लेने के लिए हो जाता है ओल्ड सु अपने बेटी के साथ वैकिशन लेना चाता है पर इसके डॉक्टर उसे कहती कि मुझे पता है कि यह possible नहीं है ओल्ड सु डॉक्टर होता है योना से वो ठीक से बात किये कि चला गया था इसके लिए बहुत सारे बलून्स वगेरा उसके पास लेकर आता है योना की पास आकर कहता है कि फ्रॉग्स जेब्रा ये अपने मेट को प्लीज करने के लिए सिंग करते है ये बलोनों से देता है और इसके लिए सिंग करता है ये दोनों फेर एक दूसरे को था हक कर लेते है ये भी डॉक्टर होने वाली है जब आ डिनर के लिए बैठते है तो ओर्सू से कहता है कि तुम्हें अपने higher education के लिए अमेरिका जाना चाहिए वहाँ बहुत ही अच्छे medical schools है और तुम्हारी mother भी वहाँ है इसकी daughter हो से कहती है कि क्यों तुम मुझे भेजना चाहते हो या तुम्हारी कोई girlfriend है या कुछ बुरा होने वाला है उसे पता होता है कि इसके father को lung cancer है ये फिर गर से निकल जाती है ओल्सू भी इसे ढूंडे ढूंडे जगा पर आ जाता है यहाँ बारिश होती है तो उसे अपना jacket देता है ओल्सू को उसकी daughter कहती है कि तुम बहुत ही late हो चुके हो तुम्हें मुझे पहले बताना चाहिए था ओल्सू कहता है कि मुझे पता है इसे अब बहुत ही दुख हो रहा होता है अब नेक सीन में ओल्सू फिर से गोली ज़िता है और past में आ जाता है यंग्सू और ओल्सू योना के dolphin के show में मिलते है यंग्सू कहिर्यस होता है यह तुम्हारा वक्त कैसा है ओल्सू कहता है इस सब technology ज़रा advance हो चुगी है फिर भी ज़्यादा कुछ नहीं पितला मुझे कभी कभी लगता है कि पुरानी दिन ही अच्छे थे यंग्सू से पूशता है कि क्या मैं अच्छा डॉक्टर बन जाता हू ओल्सू कहता है तो यंग्सू उसे रोक लेता है उसे पूशता है क्यों तुम योना से मिलने वाले थे क्या वो फ्यूचर में नहीं है ओल्सू से बता नहीं रहा होता यंग्सू से pressure risk करता है तो यह कहता है कि वो मर चुकी है ओल्सू से बंदाने वाला होता है कि वह कैसी मरी थी, पर वो फिर से वहाँ से गायब हो जाता है, इसके ट्रेंटी मिनिट से ये खतम हो चुके है, अब नेक्स टाइम जब यांग सू और योना साथ होते हैं, तब यांग सू उसे दिल भर के देखता है, अगर वो मर गई तो क्या होगा, ये सब वो वंडर करता ये उसके बिना रह नहीं सकेगा, वोल्ट सू अपने घर पर गाना सुन रहा होता है, इसके जो डिस्क होती है, इस पर कुछ लिखा होता है, मदर का अलबम उसे देखना है, एक मैसेज यांग सू ने उज़े बेचा होता है, जब ये अलबम देखता है, तो उसमें एक इसके बाद तुम गायव हो गए, तो ये फिर से वापस आना पड़ेगा, अगर तुम नहीं आए, तुम्हारी लाइफ में बरबाद कर दूँगा, अब नेक सीन बेबस्टॉप पर यंग सू होता है, उसे ओल्ड सू मिलने के लिए आता है, उसे अभी भी बिलिवने हो रह हम दोनों मिलकर इसे बचा सकते है, मुझे बता हो कि क्या करना है, उल्ड सू कहता है कि हम यह नहीं कर सकते है, और हम आज मुमेंट है, वो तो हम नहीं बदल सकते है, उल्ड सू की बेटी है, पूरी लाइफ उसकी इसके बाद थी, ये अगर पास चेंज कर देगा, तो उसक पूरी में उसके लिए दे सकता हो, वोल्ड सू भी उसे बोलता है, क्या तुम योना की लाइफ से चले जा सकते हो, ये एक वे है कि योना भी जिन्दा रहेगी, और हमारी बेटी भी जिन्दा रहेगी, अब यही एक वे है, तो यंग सू भी इसके लिए मान जाता है, वोल् यह यंग सो हस्पिटल में उसके फादर जो है अब एडमिट वहा है इसके फादर मरने वाले है इसके फादर से मिलने जब वो जाता है तब ही उसके फादर इसकी मदर को गालिया देते है कहते हैं कि उसने मुझ पर चीट किया था इसलिए इसके फादर उसके मदर को माते थे यंगसु कहता है कि पहले तुमने उस पर जीट किया था यंगसु फिर वहाँ से चला साता है और फोन लगाता है योना उसे मिलने के लिए आने वाली होती है दो मेने गुजर चुके है पर वो मिले नहीं थे उसे तीन दिनों के लिए चुट्टी मिली है तो उसे मिलने के लिए आरही होती है ओल्ड सु से कहता है कि अगर तुम्ही योना को बचाना है तो एक कॉल करकर उसे यहाँ बुलाना पड़ेगा जो पहला बास था जब यंगसु ओल्ड सु से नहीं मिला था तब यंगसु ने योना को बता दिया था कि उसे नहीं आना है उसे फादर के बारे में उसे बताने के लिए वो अनकमफरेबल था इसलिए उसने तब उसे आने के लिए मना कर दिया था पर अब वोल्ड सु से कहता है कि उसे अब तुम्ही यहाँ बुलाना है अगर योना नहीं आती है तो उसका एक्सिडन हो जाता जिस डॉल्फिन को ट्रेंड कर दी थी यह बीमार पड़ चुगा था जब इस डॉल्फिन को बचाने के लिए वह आ गई तो इसका एक्सिडन हो गई है यह मर गई योना की लाइफ इसने सेव कर लिए योना जब वहा थी है तो अपने फादर से इससे मिलवाता है उसके फादर गैसे थे यह सब वह से कहता है यह फिर योना से कहता है अब तुम मुझे अनौए करने लग गई हो जब से तुमने मुझे से कहा है तो मैं बच्चे चाहिए तब से मेरा mind change हो गया है मुझे कभी बच्चे नहीं चाहिए थे उससे वो बहुत हाशली ब्रेक अप करके वहाँ से चला जाता है यंग सु के फादर भी मर जाते है यंग सु के फादर की funeral पे ओल्ड सू भी आता है यंग्सू इस पर बहुत ही जट जाता है उसे कहता है कि मेरी पूरी लाइफ तुने वर्बात कर दी है मैं उसके बिना नहीं जी सकता ओल्ड सू कहता है कि मैंने भी 30 एर्स उसके बिना जी है ओल्ड सू भी वहाँ से चला जाता है यंग्सू का फ्रेंड टेहो भी वहात है, उसे सहाय देने की कोशिश करता है पर वो उसे दूर कर देता है, उसे कहता है कि मुझे किसी की भी ज़रुरत नहीं है, इनकी फ्रेंडशीप यहाँ तूट जाती है, जब यंग्सू फिर से फ्यूचर में जाता है और रहें इसके बाद हमें फिरसे यंग्सु दिखा जाता है। वह अपने घर पर आता है, वहार उसे एक बुक bater मिलती है। इसमाए लिखा होता है, तो मैं और एक चाशान सो देना चाहती हूँ। एक location वो पता थी है और अगर वो वहाँ चला गया तो इन दोनों के relationship फिर से अच्छी हो सकती है यंग सू को फिर से एक मुका मिल गया है तो वो भागते भागते वहाँ जाने के लिए ready हो जाता है अब यंग सू योना के पास जा रहा है तो ओल सू की life change हो रही है यंग सू को अपने friend का फिर से गॉला जाता है यह दोनों अभी भी friend है ओल सू को समझ में नहाता कि यह हो क्या रहा है बातों बातों में ओल सू अपने daughter का नाम लेता है टेहो को उसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता यानि कि अगर यंग सू योना से मिल गया तो इसकी daughter भी अब होने नहीं वाली ओल सू अपने daughter की images देखता है तो वो fed होने लग जाती है यंग सू भाग भाग कर योना के पास जाता है ये रस्ते के दूसरे side पर होती है इससे मिलने के लिए वो आ रही होती है तब है इसका accident हो जाता है ओल सू की जो सब photograph थी याने उसकी बेटी वेगरा वो फिर से वापस आ जाते है ओल सू अवे figure out नहीं कर पाता ये इंटरनेट पर योना को साच करता है ये car accident में मर गई थी उससे पता चलता है ये फिर hospital में आता है इसके file वा देखता है इस fire में लिखा होता है कि उसके brain में blood clot थी अगर जल्दी पता चल जाती तो योना बस सकती थी अभी decide कर लेता है कि योना को से बचाना है ये time travel करकर फिर से यंग सू के पास आ जाता है उसे सब को जो बताता है कि वो clot हमें निकालनी पड़ेगी यंग सू अपने friend से मदद लेता है also इस पर operation करता है यंग सू कह लेते है यह operation वो कर लेते है और also फिर से अपने future में चला जाता है also अब हमें hospital में दिखाए गया है जब ये पास से वापस आया था तो वे तीन दीन तक सौया हुआ हुआ था उसकी बेटी उसे देखने के लिए आई हुई होती है also फिर योना का पता निकालता है योना अभ और वो अपना मुँफ एर रेता है योना को पता नहीं चलने देता कि उसे मिलने के लिए वो आया था उना के accident के बाद वो लंगडा कर चलती है जब ओल्शू येंग सू से face up मिलने के लिए आता है तो येंग सू से पुछता है कि क्या योना ठीक है ओल्शू से कहता है कि को यहीं इंपॉर्टेंट है अपनी लाइफ तुम अच्छी तरीके से जी हो यह केकर वो उसे कहता है कि अब हम लास्ट टाइब मिलेंगे हम फिर से नहीं मिलने वाले वो उसे कहेकर जाता है कि 10 साल बात तुम कॉंफरेंस में जाओगे तुम्हें एक लड़की वहाँ मिलेगी उससे तुम बात कर लेना यहीं तुम्हारी बेटी की मदर है अब हमें एक ओन्फरेंस भी दिखती है और इस लड़की से मिल चुका है यह भी हम दिखता है थोड़े दिन बाद इसे न्यूज मिलती है कि वो प्रेगनेंट है और उसे बेटी हो जाती है यंग सू की बेटी की रिस्पॉनसिबिलीटी इसकी मदर नहीं ले थी तो यंग सू अपनी बेटी को अपने घर पर लेकर आता है बचपन से लेकर अब वो बड़ी हो चुकी है तो सारे मुमेंट्स हमें अभी यहाँ दिखाया जाते है अब मैं ओल्सू दिखाया जाता है और अपने डॉर्टर के साथ वो वैकेशन के लिए आया हुआ है यह दोनों लेक के पास बेटे हुए है ओल्सू से कहता है कि मैं अच्छा डैट नहीं था मैं बहुत ही कलंजी था तो उसकी डॉर्टरों से कहते है कि मैं भी कुछ अच्छी डॉर्टर नहीं थी मैंने भी तुमें बहुत तंग किया है वो अपने फादर को कहती है यह बहुत ही लगी थी मुझे तुमारे जैसे फादर मिले थे ये अपने डैड से पुछती है कि अगर मैं तुम मिस करूँ तो मैं क्या करूँगी ओल्ड सू से कहता है कि अगर तुम किसी को मिस करी हो तो उसकी अच्छी मेमरीज जात करना तो मेमरीज के सारी जी सकती हो ओल्ड सू रोने लग जाता है उसकी डॉटर को भी रोना आ जाता है अब जारा टाइम गुज़ा जाता है और ओल्ड सू मर चुका है टेहो और उसकी जो फ्रेंड्शिप थी ये 30 साल तक नहीं थी अगर फिर से फ्रेंड्शिप कर लेते तो इनकी टाइम लाइन पर फरक पढ़ सकता था इसलिए इन दोनों ने कभी फ्रेंड्शिप नहीं रखी टेहो को जब पता जलता है कि ओल्ड सू मर चुका है उसके फ्यूनरल पर वो आता है ये जो special fruits होते हैं ये उसे देता है ये जो fruits है ये orange और tangarine ये दोनों अलग-अलग fruits का combination है सुने ही उसे encourage किया था ये तुम्हें ये जो fruits है इसे grow करना चाहिए टेहो कहता है कि मैंने तुम्हें advice ले ली थी इसके बाद मैं अमिर बन गया था ओल्ड सु की daughter फिर वहा थी है ये कहती है कि क्या आप टेहो हो ये पुछता है कि तुम्हें कैसे बता तो कहती है कि मेरे फादर ने कहा था कि उनकी funeral में सबसे last में आप ही यहाँ से जाओगे एक box टेहो को देती है और कहती है कि मेरे फादर ने मुझे देने के लिए आपको बोला था टेहो बीच पर आकर ये सब पढ़ता है इसमें जो सब हुआ था time travel लेगे रहा ये सब लिखा होता है टेहो फिर योना से मिलने आता है उसे ये news बताता है कि औल सु मरत चुका है योना ये सुनकर रोने लग जाती है वो कही थी है कि मुझे लगा था कि मैं उसे भुल चुगी होगी जो सब ये स्टॉरी हुई है जो सुने उसे सब कोच बता दिया है ये योना को बता देता है नेकसिन में टेहोब अपने फार्मबे होता है और वो अकाउंट करने रज़ जाता है उसके दिमाग में आता है कि सू के पास तो दस गुलिया थी बाकी की एक गोली खा गई वो फिर सू के घर में आता है पुरा घर चानता है सू की जो रेकाड होती है उसमें उसने चुपा कर रखी होती है टेहोब डिसाइड कर लेता है कि उसे अब सू को बचाना है एक गोली लेता है पर इसके बाद उसे सोना होता है पर इस सोनी पाता वो फिर बाहर आता है और वहाँ स्टेर के सुथी है यह वहाँ से जान बुच कर गिर जाता है यानि कि वो बेंश हो जाए और फिर से पास्ट में आ सके यह फिर यंग्सू से मिलनी के लिए होस्पिटल में आता है यंग्सू सिगरेट पी रहा होता है यह उसे चीन लेता है और फेक देता है उसे कहता है कि इतने इर्रिस्पॉंसिबल कैसे हो सकते हो इतने चोटे से प्लेजर के लिए तुम अपनी राइफ क्यों बरबात कर रहे हो टेहो उसे पिल्स वेगरा इन सब चीजों के बारे हैं बोल देता है उसे यह भी कहकर जाता है कि 30 साल तक हमारी फ्रेंडशिप नहीं रहेगी पर मैं तुम्हारा वेट करूँगा यह यंग सू भी अब अपनी आदत छोड़ देता है टेहो जब फिर से फ्यूचर में आ जाता है तो घर के सामनी होता है वो सू को ढूडने ही लग जाता है उसे को कभी भी मिल नहीं रहा होता इसे लगता है कि यह सक्सेस्पूल नहीं हुआ पर एक्च्वल में ओल्ड सू अभी भी जिन्दा है यह योना से मिलने के लिए जाता है योना पाक में होती है तो उसके लिए बहुत सारे बलून सो लेकर आता है उसके पास हो जाता है उससे कहते है कि कितने टाइम तक हम एक-दूसरे से अलग थे इसके बाद यह दोनों एक-दूसरे खुख करते हैं और यही है movie खत्म हो जाती है इस movie ने हमारे पास जो है इसे appreciate करना है और हमारी life जो है इस movie में अच्छी तरह किसे जीनी है यह हमें एक अच्छा मैसेज दिया है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लिस इस वीडियो को लाइक कर दीजिगा मैं बहुत सारी ऐसी मुवीज लेकर आधा रहे तो तो प्लिस इस चानल को सब्सक्राइब पर दीजिए और बेल नोटिफिशन आइकोन दबाना मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तके लिए थैंक यू और आप आपने आपका ख्याल रखिये